नमस्कार, आज फिर मैं आपके लिए एमपी बोर्ड कक्षा नवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं हिंदी विषय के अंतर्गत हिंदी साहित्य में छायावाद की विशेषताएं लेकर आया हूं। तो परीक्षा में देखो प्रश्न कुछ इस प्रकार से पूछे जाते हैं, जैसे प्रश्न दिया है, छायावादी युग की चार विशेषताएं तथा इस युग के प्रमुख कवि एवं उनकी एक एक रचना का नाम लिखिए। तो एक बार फिर से पढ़ देता हूँ। छायावाद युग की प्रमुख विशेषताएं, जिसको हम प्रवृत्तियां भी कहते हैं, तथा इस युग के प्रमुख कवि एवं उनकी एक एक रचनाएं लिखिए। तो आप उत्तर कैसे लिखेंगे? आप काले पेन से उत्तर लिखेंगे, मैंने लाल से लिखा, आप लाल से कभी ना लिखें, ठीक है। काले पेन से हेडिंग डालेंगे, छायावादी युग की चार विशेषताएं इस प्रकार हैं। तो पहली विशेषता नारी भावना। छायावादी कवियों ने नारी को क्षमा, दया, करुणा एवं देवी ए, प्रेम की देवी के रूप में चित्रित किया है। देखो, जहाँ पर रीत काल में और आदि काल में, मोस्टली रीत काल में सब नारी के प्रति कवियों का दृष्टिकोण कैसा था, उन्हें सिर्फ उपभोग की वस्तु माना गया, क्योंकि रीत काल के कवि कैसे थे, आश्रित थे, राजाओं के दरबार में रहते थे, तो वो राजाओं को खुश करने के लिए जो नारियां होती थी, स्त्रियां, उनके सुंदर सुंदर अंगों का क्या करते थे, चित्रण करते थे और राजा आनंद लेते थे। इसीलिए उन्होंने सिर्फ उसके रूप सौंदर्य का ही वर्णन किया। वहीं बाद में आधुनिक काल में चाहे आपका भारतेंदु हो, द्विवेदी हो, छायावादी हो, इस युग के कवियों ने अपना दृष्टिकोण बदला और इन्होंने नारी के क्षमा, दया, करुणा, प्रेम, पत्नी, बेटी, पुत्री, है ना, माँ, यानी सारे रूपों का चित्रण किया। कुल मिलाकर छायावादी कवियों में जो नारी की प्रति कवियों का जो दृष्टिकोण है वो कैसा था, बहुत अच्छा था। अब आता है आपका अगला बिंदु, बिंदु नंबर है आपके सामने दूसरा। तो दूसरा बिंदु दिया व्यक्तिगत भावना का चित्रण। तो इसमें इस युग के कवियों ने अपने जीवन के निजी प्रसंगों, घटनाओं एवं भावनाओं का वर्णन किया है। यानी इस युग के जितने भी कवि हुए हैं उन्होंने प्रकृति चित्रण किया और भी बहुत सारी चित्रण की, लेकिन साथ में इन्होंने अपने जीवन में जो जो इनको अनुभव हुए उनको भी कविता के माध्यम से लोगों के सामने प्रस्तुत किया। फिर आता है बिंदु नंबर आपका तीसरा। तीसरा में सौंदर्य वर्णन। छायावादी कवि मूल रूप से प्रेम और सौंदर्य के कवि हैं। हाँ, फिर आगे तो इसका थोड़ा सा ऊपर दिया है, उन्होंने सौंदर्य का सूक्ष्म चित्रण सुंदर ढंग से किया है। देखो, इन्होंने अपनी रचनाओं में सौंदर्य का तो चित्रण किया, लेकिन जहाँ पर कई कवियों ने अलग अलग युगों में सिर्फ सुंदरता का वर्णन किया, वहीं ये कुछ उनसे हटकर रहे। इन्होंने क्या किया, सुंदरता का बारीकी से सूक्ष्म चित्रण किया है।
है ना, ये इनकी विशेषता है। फिर आता है आपका बिंदु नंबर चार। तो बिंदु नंबर चार आपका ये नीचे रहा। बिंदु नंबर चार है प्रकृति चित्रण। इन कवियों ने प्रकृति पर मानवीय क्रियाकलापों का आरोप करते हुए उसे हंसते रोते हुए भी दिखाया। देखो, कहने का मतलब ये है कि इस युग के जितने भी कवि हुए उन्होंने प्रकृति में क्या करा, मनुष्य की तरह क्रियाकलाप करते हुए दिखाया गया। इसी को कहते हैं मानवीकरण, यानी प्रकृति या निर्जीव वस्तुओं में मानवीय की तरह क्या गुण आरोपित करना या मनुष्य की तरह क्रियाकलाप करते हुए दिखाना, ये कहलाता है मानवीकरण। तो इस युग के कवियों ने प्रकृति का चित्रण किस रूप में किया है, मानवीकरण के रूप में किया है। अब आता है अगला बिंदु, बिंदु नंबर आपका पांच। पांचवा दिया है छंद मुक्त रचना का चित्रण। इस युग के कवियों ने अपनी रचनाओं में मुक्त छंद का प्रयोग किया। देखो, कहने का मतलब ये है कि जहाँ पर आदिकाल, भक्ति काल और यहाँ तक कि रीत काल में कवियों ने कैसी रचनाएं लिखी, कविताएं छंद युक्त, यानी छंदों में लिखी हैं, चाहे दोहा हो, चौपाई हो, सोरठा हो, बरबई हो, छप हो। वहीं आधुनिक काल में क्या हो गया, अब देखो छंदों में कविता लिखना क्या होता है, उसमें होते हैं बहुत नियम, है ना, जैसे मात्राएं निश्चित होती हैं, अंत में तुक आना चाहिए, गति होना चाहिए, लय होना चाहिए। अब ये तो सबको आती नहीं है, इसलिए हर कोई कवि बन नहीं पाता था। तो आधुनिक काल के सूर्यकांत त्रिपाठी निराले, जो छायावाद के ही कवि हैं, इन्होंने छंद मुक्त रचनाएं लिखनी शुरू कर दी, यानी कविताओं को बिना छंद के लिखना शुरू कर दिया। सारे नियमों से नियमों से क्या हो गया, बंधन से मुक्त। तो फिर उसके बाद कवियों की बाढ़ सी आ गई। क्यों? अब किसी को कोई नियम की आवश्यकता नहीं, कोई भी कुछ भी लिख रहा। तो बाद में जैसे ही छंद मुक्त रचना के बंधन से मुक्ति मिली, निराला ने शुरू की, उसके बाद सबने फिर लिखना शुरू कर दिया। तो छंद मुक्त रचनाएं छायावाद से ही शुरू हुई थी, ये ध्यान रखना। अब आता ये हो गए आपकी चार विशेषताएं। अब हम आपके सामने प्रस्तुत करते हैं छायावाद युग के प्रमुख कवि और उनकी रचनाएं। तो ये छायावाद के प्रमुख कवि और उनकी रचनाएं। तो पहला है जयशंकर प्रसाद, तो इनकी प्रमुख रचना है कामायनी, झरना, आंसू। दूसरा है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, तुलसी और परमल। तीसरा है महादेवी वर्मा निहार, नीरजा, यामा। चौथा है सुमित्रा नंदन पंत, वीणा, गुंजन, पल्लव। तो ये छायावाद के प्रमुख कवि हैं और इनकी प्रमुख रचना है। वास्तव में छायावाद के ये चार ही प्रमुख कवि हैं, मुख्य कवि यही हैं, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, महादेवी वर्मा और सुमित्रा नंदन पंत। तो मैंने यहाँ पर उनकी दो दो रचनाएं लिखी हैं, इसके अतिरिक्त बहुत सारी रचनाएं हैं, आप चाहें तो उनमें से कोई सरल रचनाओं को भी पढ़ सकते हैं। तो ये आपके सामने मैंने आप छायावाद की प्रमुख विशेषताओं का छोटा सा प्रश्न प्रस्तुत रखा, प्रस्तुत किया और ये आपको प्रश्न और उत्तर समझ में आ गए होंगे। अगर उसके बाद भी छायावाद से संबंधित किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो कमेंट करके हमें अवश्य बताइएगा और ये भी बताइएगा कि आपको प्रश्न उत्तर कैसे लगे। तो फिर आज के लिए इतना ही। आप हमेशा स्वस्थ और खुश रहें।